हाय गाइस, कैसे हैं आप सब? एंड आज की वीडियो है रिक्वेस्टेड वन, जिसमें मैं आपके साथ शेयर करूंगी फाइव कलमकारी साड़ियाँ। इनमें से एक साड़ी मेरे पास ऑलरेडी वार्डरोब में थी और चार मैंने अभी आजियो से मंगवाई हैं। एंड बहुत प्यारी साड़ियाँ हैं, सब अलग अलग स्टाइल में हैं, तो एक तरह से पूरा आइडिया आपको मिल जाएगा कि कितने तरह की you know kalamkari saree और आप किस तरह से पिक कर सकते हो बेस्ड ऑन their pattern. इसके साथ मैं आपके साथ शेयर करूंगी कि आप किस तरह के ब्लाउज़ उसके साथ यूज़ कर सकते हैं। लाइक अगर आप सिलवाने का सोच रहे हैं तो कौन से डिज़ाइन सिलवाएंगे तो ज़्यादा अच्छे लगेंगे इस तरह की साड़ियों के साथ। एंड हम बाद में बात करेंगे ज्वेलरी का, किस तरह की ज्वेलरी को आप कलमकारी साड़ीज़ के साथ पेयर कर सकते हैं। तो यस, पूरी वीडियो आप देखिएगा, काफ़ी इन्फॉर्मेटिव है and I will really appreciate कि आप अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें। Yes, without taking much time let's get started. और इससे पहले हम स्टार्ट करें, मेक श्योर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर नहीं किया है, और अगर ऑलरेडी आप कर चुके हैं तो I am so thankful to you. Now let's get started. तो सबसे पहले मैं फर्स्ट साड़ी आपको दिखाती हूँ और ये वाली जो साड़ी है ये मेरे पास ऑलरेडी मेरे वार्डरोब में थी, यानी इस तरह से ग्रीन कलर की है पूरा। इस तरह से ये बीच में आपको इस तरह का काम देखने को मिलेगा एंड किनारी पे ये रेड कलर की है। इसके अंदर ये काम होने के बाद, प्रिंट होने के बाद थ्रेड वर्क भी अगर आप नोटिस करेंगे तो, तो पूरा काफ़ी मेहनत का काम इसके ऊपर किया हुआ है। बॉर्डर आप देख सकते हैं और पल्लू आप देख सकते हैं, बीच बीच में इसमें सितारियां भी लगी हुई हैं। तो ये काफ़ी प्यारी साड़ी है और ये दिल्ली के अंदर जो एग्जीबिशंस लगते हैं ना स्टेट लेवल पे, तो वहाँ से ली हुई है। तो वहाँ पर आपके ना इस तरह से अफोर्डेबल रेंज में मिल जाती है, क्योंकि आप देख सकते हैं इसमें कितना हैंड वर्क है। कलमकारी जो वर्क होता है वो hand print and you know block print काम होता है, तो उसके ऊपर फिर थ्रेड वर्क और कर रखा है तो और मेहनत का काम है। एंड ये जो कपड़ा है ये सिल्क है, तो यस, इस तरह से आपको कॉटन एंड सिल्क दोनों में मिल जाएंगे कलमकारी की साड़ियाँ। अगर मैं थोड़ा सा कलमकारी के बारे में आपको बताऊं तो ये जो कला है कपड़ों के ऊपर जो की जाती है, तो ये स्पेशली आंध्र प्रदेश एंड तमिलनाडु में काफ़ी की जाती है और काफ़ी फेमस है वहाँ की। और इसमें नेचुरल डाइज यूज़ की जाती हैं, तो थोड़ा सा चांस होता है कि वो फेड हो, आप वॉश करें तो बहुत ही प्रॉपरली इंस्ट्रक्शंस पढ़ लें। अगर सिल्क वगैरह है तो आप उसको ड्राई क्लीन करवाइए, और अगर वो है आपका कॉटन या लिनन ब्लैंड तो आप उसके अंदर क्या कर सकते हैं, हैंड वॉश कर सकते हैं घर पे, लेकिन ठंडे पानी में करें और बहुत ही माइल्ड डिटर्जेंट, यानी जो आप अपने ऊनी कपड़ों के लिए यूज़ करते हैं उस तरीके से। और सबसे ज़्यादा you know मैं अमेज्ड थी ये देख के कि एक जो इस तरह का कपड़ा बनाने के लिए, कलमकारी कपड़ा बनाने के लिए 23 स्टेप्स होते हैं पूरे के पूरे, जो एक कपड़ा तैयार हो जाएगा कलमकारी वाला।
देख के मैं हैरान थी कि कितनी मेहनत का काम है ये। तो ऑब्वियसली अगर आपको कहीं लगे कि महंगी दे रहे हैं इस तरह के काम वाली साड़ियाँ, तो वो इसके अंदर कोई संदेह नहीं होना चाहिए, क्योंकि कितना इसके अंदर मेहनत लग रहा है आप देख सकते हैं। तो यस, लेकिन डोंट वरी, जो मैंने ajio से मंगवाई है साड़ी वो काफ़ी अफोर्डेबल है। मैं आपको बता भी दूंगी कि किस तरीके से आप एक्स्ट्रा ऑफ ले सकते हैं। इसके बाद हम देखते हैं ये फर्स्ट साड़ी जो मैंने ajio से ली है। आप देख सकते हैं कितना प्यारा इसका कलर है और इस पर जो ये एलिफेंट प्रिंट है बहुत ही ज़्यादा you know famous है। इस तरह का प्रिंट छोटे में भी आता है और ये इस तरह से मैंने थोड़ा मीडियम साइज़ में मंगवाया है। बॉर्डर आप देख सकते हैं कितना प्यारा है। तो ये कॉटन के अंदर है, कॉटन एंड लिनन ब्रांड, और सारी की सारी साड़ीज़ बहुत अफोर्डेबल है। एट हंड्रेड रुपीज़ में मुझे एक साड़ी पड़ी। तो first one is this one. आप बताइए कैसी लगी आपको, इसका कलर कैसा लगा, इसका पल्लू भी काफ़ी अच्छा है। एंड स्पेशली मैंने पिक किया है कि इस तरह की हो जिसमें सारे के सारे कलर्स हों। एंड ये आता है ब्लाउज़ के साथ भी, तो इस तरह का आपको ब्लाउज़ मिल जाता है। ये आप देख सकते हैं कॉन्ट्रास्ट में ब्लाउज़ रहेगा तो ज़्यादा अच्छा लगेगा, क्योंकि साड़ी पे प्रिंट है, इतना बड़ा बड़ा प्रिंट अगर ब्लाउज़ पे भी होता तो काफ़ी you know confusing सा लगता, अच्छा नहीं लगता। तो बहुत ही स्मार्ट डिसीज़न लेते हुए उन्होंने ऐसे छोटे प्रिंट वाला आइदर प्लेन ले सकते हैं या फिर इस तरह से छोटे वाले जो प्रिंट हैं उसको भी ले सकते हैं। तो काफ़ी अच्छा इसका ब्लाउज़ सिलेगा। ऑब्वियसली इसे सिलने में टाइम लगेगा, तो लुक बुक मैं आपके साथ बाद में शेयर करूंगी। आज मैं आपके साथ पूरी डिटेल में सारी चीज़ें बताऊंगी कैसे कैसे आप ब्लाउज़ सिलवा सकते हैं, किन डिज़ाइंस में और ज्वेलरी के बारे में। तो अब दूसरी जो साड़ी है ये मैंने ब्लैक कलर में ली है, क्योंकि ब्लैक कलर की साड़ीज़ भी बहुत प्यारी लगती हैं। So again this is in cotton. आप देख सकते हैं ये इसका पल्लू है एंड बॉर्डर इसका आप देख सकते हैं किस तरह का है। ये बॉर्डर है, ये पहना हुआ बहुत सुंदर लगेगा ब्लैक कलर का, क्योंकि मैंने देखा था जो मॉडल ने डाला हुआ तो बहुत ही प्यारा लग रहा था। और इसके ऊपर पूरा जो ऑल ओवर प्रिंट है वो इस तरह का है, आप देख सकते हैं। तो ज्योमेट्रिक पैटर्न है, काफ़ी मॉडर्न डिज़ाइन है ये, तो काफ़ी सुंदर लगेगा। और इसके अंदर भी ब्लाउज़ आता है, ये देखिए आप, इस तरह का ब्लाउज़ है, तो ये भी काफ़ी अच्छा लग रहा है, आप देख सकते हैं, कॉन्ट्रास्ट क्रिएट होगा। एंड ये जो दोनों साड़ी हैं ये INDIE PICKS से हैं। एक सेक्शन होता है ajio में INDIE PICKS, जिसके अंदर काफ़ी अच्छा मटेरियल मिलता है, यानी अगर आप उस सेक्शन से ले रहे हैं तो आप क्वालिटी के बारे में आपको सोचने की ज़रूरत नहीं है, वो अच्छी क्वालिटी का ही मटेरियल देते हैं। और मैं हैरान इसलिए थी कि INDIE PICKS पे जनरली आपको महंगी चीज़ें मिलती हैं, बट ये मुझे सेल के कारण काफ़ी सस्ती मिल गई, तो I was very happy. And then third piece जो लिया है मैंने वो सिल्क में है, आप देख सकते हैं। अगेन प्राइस रेंज सेम है, ऐसा नहीं है कि सिल्क है तो महंगा है, बट ये मुझे बहुत प्यारा लगा। आप देख सकते हैं इसमें इस तरह का पैटर्न है, इसमें बर्ड्स बनी हुई हैं।
एंड ये इसका पल्लू है। तो ये आपका green base green colour and off white में तो कलर पैलेट मैंने ध्यान रखा है। मैंने ब्लू मंगवाया है, ग्रीन मंगवाया है, देन ब्लैक मंगवाया और एक है पिंक, वो मैं आपको दिखाऊंगी। एंड इसके ऊपर बॉर्डर आप देख सकते हैं कितना प्यारा बॉर्डर है। सो, इसके अंदर भी ब्लाउज़ मिल जाएगा। ब्लाउज़ मैं आपको दिखाती हूँ कैसा है। सो, ये हो गया इसका ब्लाउज़। एंड इसके बाद जो फोर्थ साड़ी है वो मैंने ली है पिंक कलर में। ये इस तरह की ये कॉटन में है, प्लेन है। इसमें बीच में मैं एक चाहती थी कि प्लेन साड़ी भी ट्राई कर लेते हैं कैसी लगेगी। तो इस तरीके से ये बीच में पूरा पिंक प्लेन है, बॉर्डर येलो में है और इस पर भी बर्ड्स बनी हुई हैं। और इस तरह से इसका ये पल्लू है। और दिख गया आपको। और इसका जो ब्लाउज़ है ना वो बिल्कुल प्लेन है, इस तरह का पिंक, बिल्कुल प्लेन, कोई बॉर्डर बॉर्डर इस पर कुछ नहीं है। तो ये वाली जो साड़ी है ना ये मैं नहीं रखने वाली क्योंकि ये मुझे बिल्कुल इतनी अच्छी नहीं लगी जितनी अदर साड़ीज़ हैं ना। तो इसके कपड़े का क्वालिटी मुझे आई थिंक ये कपड़ा ही ऐसा है, मैं ये नहीं कहूँगी कि इसकी क्वालिटी ऐसी है, ये मलमल टाइप का कपड़ा है जो कि बहुत ही ज़्यादा थिन वाला होता है ना वैसा है, सॉफ्ट है। एंड इसका एम आर पी फोर्टीन हंड्रेड है, तो मतलब ठीक है ये, पर मेरे को नहीं अच्छी लगी। दो रीजंस है, एक तो इसका कपड़ा पे वो ग्रेस नहीं आ रही, कलर बहुत you know graceful नहीं लग रहा, और दूसरा कहीं कहीं पे आप देखेंगे ना तो फेडेड है ये कलर। मैंने जिस तरीके से खोला था ना, हाँ यहाँ से शायद आपको दिख पाएगा, ये देखिए इसका कलर ना फेड है और कलर का इतना ग्रेस भी नहीं आ रहा और अजीब सी लग रही है। हाँ यहाँ देखिए कितना ना, तो ये साड़ी मुझे नहीं अच्छी लगी, तो मैं ये सजेस्ट नहीं करूँगी आपको, आप ये इस तरह की मत बाय कीजिएगा। एंड उसके अलावा जो तीन साड़ी मैंने मंगवाई है मुझे काफ़ी अच्छी लगी, और मेरी वाली तो खैर मुझे अच्छी लगी। और ये तो थी हो गई हैं साड़ियाँ, तो इनके जो लिंक है मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, अगर आपको ख़रीदने अपने लिए तो आप ख़रीद सकते हैं। इसके बाद मैं आपको ब्लाउज़ेज़ के बारे में बताऊं तो ब्लाउज़ इसमें ऑलरेडी आते हैं, आप उनको स्टिच कर सकते हैं, या उसके अलावा जैसे अभी विंटर्स चल रहे हैं तो आप क्या कर सकते हैं, जैसे मैंने ब्लैक वाली जो साड़ी दिखाई थी ये वाली, इसके साथ इस तरह का आप ब्लैक टॉप डाल सकते हैं, वूलन में जो आता है वो डाल सकते हैं, या जो पतले में आता है फुल स्लीव्स की। एंड इस तरह से टर्टल नेक है, तो अगर आपको टर्टल नेक अच्छा नहीं लगता तो राउंड नेक वाला भी आप ले सकते हैं, पर इस तरह से फुल स्लीव्स के आप ले सकते हैं, या फिर आपकी जो इतनी बाजू वाला होता है वो ले सकते हैं, कट स्लीव्स ले सकते हैं। ये जो बीच की होती है ना इतनी वाली, ये आप अवॉइड कीजिए, मेगा स्लीव्स वगैरह ये अच्छी नहीं लगती इस तरह की ना साड़ी पे। थोड़ा ग्रेसफुल लगने के लिए ना आप स्लीव्स, या तो फिर मोर स्टाइलिश लुक के लिए आप स्लीवलेस लीजिए, और अगर ग्रेसफुल लुक आपको चाहिए तो आप you know either इतनी स्लीव्स ले सकते हैं, इतनी ले सकते हैं, इवन इतनी भी ले सकते हैं, एल्बो से थोड़ी जो ऊपर होती है ना तो यस, ये मेरा सजेशन रहेगा, अगर आप सिलवा रहे हैं तो इस पैटर्न में सिलवाइए, बोट नेक ले सकते हैं। और अभी क्योंकि सर्दियां चल रही हैं तो इस तरह की जो आपकी you know स्कीवीज़ होती हैं या स्वेटर्स होती हैं जिसमें थोड़ा एम्बेलिशमेंट हो और बिल्कुल फिटिंग वाली हो, तो उनको भी एज ए ब्लाउज़ आप यूज़ कर सकते हैं। इवन इस तरह की आप जैकेट भी सिलवा सकते हैं, you know इस जैकेट पैटर्न में भी ब्लाउज़ सिलवा सकते हैं, काफ़ी अच्छा लगेगा। या इस तरह से इनको पेयर कर सकते हैं, लेकिन थोड़ा सा कलर वगैरह का ध्यान रखना है क्योंकि ज़्यादातर जो kalamkari साड़ीज़ होती है वो प्रिंटेड होती है और उसके ऊपर आप you know कोई जैकेट या फिर कोई भी ब्लाउज़ ज़्यादा प्रिंट वाला ले लेंगे और डार्क कलर में ले लेंगे तो वो इतना ग्रेसफुल नहीं लगेगा। तो प्रिंट्स का भी ध्यान रखना है। तो ये सब हो गया ब्लाउजेज़ के बारे में। ज्वेलरी की मैं बात करूं तो सिल्वर ज्वेलरी आपकी kalamkari साड़ीज़ के साथ बहुत प्यारी लगती हैं। अब दो तरह से आप पहन सकते हो। फर्स्ट ऑफ ऑल मैं नेकलेस की बात करूंगी तो इस तरह से ये जो लॉन्ग चेन वाले नेकलेस हैं ये आप डाल सकते हैं। इससे एक हाई हाइट का इल्यूज़न भी होता है अगर आप लंबे इस तरह के चेन नेक पीस डालेंगे ना। एंड ये अफ़गानी स्टाइल में आप देख सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा जगह पे आपको इजीली you know Delhi के अंदर, गुड़गांव में इस तरह का ये अफ़गानी ज्वेलरी मिल जाती है, काफ़ी सस्ती होती है ये। मैंने ये कहाँ से ली थी, ये शायद मैंने ऑनलाइन स्टोर से ली थी और ये मैंने वहाँ पे गुजराती लेन है दिल्ली के अंदर मार्केट, वहाँ से ली थी। तो इस तरह की ज्वेलरी भी काफ़ी अच्छी लगती है, आप देख सकते हैं। ये लॉन्ग चेन में अगर आपने डालना है तो इस तरह की सिल्वर ज्वेलरी आप पेयर कर सकते हैं। एंड अगर आपको you know chokers डालने हैं तो आप इस तरह के चोकर्स पेयर कर सकते हैं, काफ़ी अच्छे लगे। जैसे हाई नेक बता रही हूँ, हाई नेक के साथ आप इसे पेयर कर लेंगे तो काफ़ी अच्छा लगेगा। तो सिल्वर ज्वेलरी बहुत अच्छी लगती है kalamkari साड़ीज़ के साथ, इवन चाहे वो कॉटन में हो या सिल्क में हो। अगर मैं टॉप्स की बात करूं तो यस, अगर आप इस तरह का चोकर यूज़ कर रहे हैं तो ये स्टड इयरिंग्स जो आते हैं ना, बिल्कुल टॉप्स जो कान पे चिपक के आते हैं, वैसे वाले यूज़ कीजिए। और लॉन्ग चेन वाले कर रहे हैं तो आप हैंगिंग भी डाल सकते हैं, जैसे मैंने डाल रखा है, या इस तरह से आप इनको पेयर कर सकते हैं। तो सिल्वर ज्वेलरी की बात हो गई है, ब्लाउजेज़ की बात हो गई है, साड़ीज़ मैंने आपको दिखा दी। लुक बुक मैं आपको अलग से वीडियो में दिखाऊंगी, कुछ मैं इनके ब्लाउजेज स्टिच करवाऊंगी और कुछ जो मेरे पास हैं उनके साथ मिक्स एंड मैच करके शेयर करूंगी। तो yes, this was all about today's video. I hope आपको अच्छी लगी। अगर थोड़े भी आपको एफर्ट इसमें लगे मेरे, तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली में शेयर कीजिएगा और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कीजिएगा। एंड येस, मेरी अदर वीडियोज़ को भी आप चेकआउट कर सकते हैं। और इसी के साथ मैं आज की वीडियो एंड करती हूँ। बहुत जल्दी मिलती हूँ आपसे in the next one. Till then take care, bye bye.